नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Sanyasi GK में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, बड़े बुजुर्ग कहते हैं मनुष्य को सौ काम छोड़कर स्नान करना चाहिए और हजार काम छोड़कर भोजन करना चाहिए, क्योंकि मनुष्य का जीवन भोजन पर ही निर्भर है, अन्यथा जीवन संभव नहीं है। और वही शास्त्रों में कुछ ऐसे नियम बताए गए हैं जिनका पालन प्रत्येक मनुष्य को करना चाहिए। यदि आप शास्त्रों में वर्णित नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आपके जीवन में बहुत परेशानियां आ सकती हैं और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि ऐसे कौन से नियम हैं जिन्हें प्रत्येक मनुष्य को पालन करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, हिंदू धर्म के अनुसार भोजन करने से पहले अच्छी तरह से दोनों हाथ, दोनों पैर और मुंह, इन पांच अंगों को धोकर ही भोजन करना चाहिए। शास्त्रों में लिखा गया है कि गीला पैर करके भोजन करने वाले मनुष्य लंबी आयु को प्राप्त करते हैं। दोस्तों, प्रत्येक मनुष्य को दो ही समय भोजन करने का विधान है, प्रातःकाल और सायंकाल। बीच में भोजन करने की विधि नहीं देखी गई है। जो भी इस नियम का पालन करता है उसे उपवास करने का पूर्ण फल प्राप्त होता है। भोजन हमेशा पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके करना चाहिए। पूरब की ओर मुख करके भोजन करने से आयु बढ़ती है, दक्षिण की ओर से पृतत्व की प्राप्ति होती है, पश्चिम की ओर मनुष्य हमेशा रोगी हो जाता है और उत्तर की ओर मुख करके भोजन करने से आयु तथा धन की वृद्धि होती है। यदि आप नियम से भोजन करते हैं तो आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। लेकिन एक बात का जरूर ध्यान रखें, शास्त्रों में ये भी लिखा गया है कि किसी व्यक्ति का जूठा भोजन कतई नहीं करना चाहिए। इसे बहुत बड़ा निषेध माना जाता है। अक्सर देखने को मिलता है कि पति का छोड़ा हुआ भोजन पत्नी खा लेती है और हम लोग सोचते हैं जूठा खाने से प्यार बढ़ता है, लेकिन ये बातें लोगों को गुमराह करने वाली है, क्योंकि ऐसा करना शास्त्र के अनुसार अच्छा नहीं माना जाता है। पति पत्नी को कभी भी एक साथ या एक ही थाली में भोजन नहीं करना चाहिए। पति पत्नी को एक साथ यह एक ही थाली में भोजन करने से घर में दरिद्रता का वास होता है। इसलिए हमेशा शास्त्रों के अनुसार ही भोजन करना चाहिए, क्योंकि अगर शास्त्रों के अनुसार आप जीवन जीते हैं तो निश्चित ही आपके जीवन में समस्याएं नहीं आएगी। मेरे साथियों, बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।